चलो दोस्तों, मैं आज आपको सिखा देता हूँ कि कौन से तिथि को कौन सा दिन होता है। तो देखो, इसके पहले आप ये मंथ का कोड याद कर लो, जनवरी दो, फरवरी पाँच, मार्च पाँच, अप्रैल एक, मई तीन। आप सर ये क्या सिखाने लगे, ये तो मुझे आज तक याद नहीं हुआ है। तो देखो दोस्तों, आपको ये तो याद करनी पड़ेगी। जिस तरह आपने बाबू सोना वाला दस अंक का मोबाइल नंबर याद कर लिया ना, उसी प्रकार इसे भी याद कर लो, क्या फ़र्क पड़ता है, ये दो ही तो ज़्यादा है ना अंक इसमें, कर लेना, ठीक है। अब देखो दूसरा बात ये याद रखना, डे वाला कोड फ्राइडे से स्टार्ट हुआ है, थर्सडे से खत्म हो गया दोस्तों, और जीरो से स्टार्ट हुआ है, छः से खत्म हो गया, तो ये तो लगातार लिखा हुआ है तो ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा, एक बार ध्यान से देख लोगे तो। और ये तीसरा वाला देखो बात याद रखना, फॉर्मूला यहाँ पर लिखा हुआ है ईयर प्लस ईयर को चार से डिवाइड कर देना, प्लस में फिर मंथ का कोड डाल देना, फिर प्लस में डेट डालना और टोटल को सात से डिवाइड कर देना। ओ my dear I am here, तो काहे का फियर। चलो मैं सिखाता हूँ आपको पच्चीस इक्यावन छत्तीस चौदह बहत्तर संतावन कैसे याद रहेंगे। तो देखो यहाँ पर एक मैंने कविता टाइप से लिख रखा है, इसे ध्यान से सुनना, मैं बोलने जा रहा हूँ। पच्चीस इक्यावन मत कर, छत्तीस इंच का सीना है तो ए के फोर्टी सेवन लाया है, दो के फिफ्टी सेवन लेकर के आ। तो देखो यहाँ पर एक के फोर्टी सेवन मतलब एक के मतलब एक, ठीक है, एक के मतलब एक हो गया, दो के मतलब दो हो गया। तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ पच्चीस इक्यावन मत कर, छत्तीस इंच का सीना है तो एक के फोर्टी सेवन क्या लेकर आया है, दो के फिफ्टी सेवन लेकर के आ, है ना। ये याद रखना है आपको। देखो वीडियो आप पॉज करके या प्ले बैक करके ध्यान से समझ लो ये जितना भी चीज़ मैंने अभी बताया। आगे मैं और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ तो उसे भी आपको याद रखना पड़ेगा। तब आपका ये वाला हिसाब एकदम हलवा हो जाएगा दोस्तों, एकदम हलवा। चलो देखो अब चलते हैं नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन पर। देखो ये याद रखना, ईयर का लास्ट वाला टू डिजिट लेना है ना, दो ही डिजिट लेना, ज़्यादा मत लेना। जैसे कि देखो 1988 लिख, लिख रखा है तो यहाँ लास्ट का टू टू डिजिट क्या है, अट्ठासी लिख रखा है, तो सिर्फ अट्ठासी लेना। और 1827 की मैं बात करूँ तो 27 है लास्ट में, तो 27 ले लेना। बट ध्यान देना 1900 अगर 6 लिखा हुआ है तो जीरो छः मत लेना, है ना, 6 सिर्फ मत लेना, टोटल तीन अंक लेना, यहाँ पर 106 लेना। और 2018 लिख रखा है तो 118 लेना है, 2008 लिख रखा है तो 108 लेना है, उसी प्रकार से एक हज़ार नवासी लिख रखा है तो एक सौ नवासी लिख नवासी लेना है। देखो ये वाला पॉइंट ध्यान से समझना, ऐसा देखो इसलिए होता है, एक्चुअल में लीप ईयर जो होता है ना चार से नहीं बल्कि 400 से डिवाइजुअल होता है, इसीलिए तो देखो 100 और 200 जो है कि चार से कट जाती है, फिर भी ये लीप ईयर नहीं है। 400, 800, 1200, 1600 ये सब आपका लीप ईयर में आ जाता है दोस्तों, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारा बात आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया समझ में तो ठीक है, नहीं आए तो देखो मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप वीडियोस को प्ले बैक करो और ध्यान से सारी चीज़ों को समझो पहले। अगर नहीं समझा समझ पाए हो तो आप यहीं पर वीडियो छोड़ दो, आपको आगे समझ में बिल्कुल नहीं आने वाला है, ठीक है। अगर आ गया है तो आगे देखो।
देखो अब हम सवाल पर आते हैं। देखो पहला सवाल है यहाँ पर 15 सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर का दिन कौन सा था? तो देखो 15 सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को हम देखोगे पहले लास्ट के 69 लिख रखा है तो 69 ले लिया, अब प्लस में 69 को डिवाइड कर दिया चार से। ईयर है ना, ईयर को 69 प्लस 69 को चार से डिवाइड किया और फिर सात जोड़ दिया इसमें कौन, ये वाला सितंबर का कोड, सितंबर मंथ का कोड, तो ये डाल दिया, प्लस में पंद्रह किया तो पंद्रह यहाँ पर तो डेट डेट था तो डेट यहाँ पर लिख दिया हमने पंद्रह और टोटल को सत्रह से डिवाइड कर दिया। और ये ध्यान रखना, ये सिक्सटी नाइन बटा फोर को हल करोगे नहीं तो सत्रह दशमलव देखो समथिंग आएगा। तो जब भी ध्यान देना यहाँ पर सत्रह दशमलव में जब भी कुछ भी आ जाए, दशमलव वाला को नहीं लेना है, केवल लेना है पूर्णांक संख्या। मतलब सत्रह आया तो सत्रह सिर्फ लेना। जैसे कि देखो यहाँ पर उनहत्तर लिख दिया मैंने ये वाला, और इसका टोटल क्या आया सत्रह, तो सत्रह लिख दिया। अब प्लस सत्रह, सत्रह के बाद सात जोड़ दिया, उसके बाद पंद्रह जोड़ दिया, उसके बाद सात से डिवाइड कर दिया। ऐसे हल करोगे तो देखो एक सौ आठ आ गया, सात आ गया और पंद्रह पूर्णांक तीन बटा सात आता है। मतलब रिमाइंडर आपका बचता है तीन, और जब तीन रिमाइंडर बचता है तो तीन का मतलब क्या, सोमवार है, तो सोमवार राइट आंसर हो जाता है आपका। ठीक है, आया ना समझ में। अब देखो दूसरा क्वेश्चन एक और हम कर लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है सत्ताईस जून 2017 का दिन कौन सा है। तो देखो दोस्तों सॉल्यूशन इसका 117 हम लेने वाले हैं 17 के जगह पर। क्यों? क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका है कि जब भी मतलब जीरो वाला आता है केस तो ध्यान देना तीन तीन डिजिट ले लेना लास्ट के। तो 117 प्लस 117 को चार से डिवाइड किया, जोड़ दिया, और प्लस में छः दे दिया है ना मंथ का कोड, और सत्ताईस जोड़ दिया डेट, तो यहाँ तो देखो सत्ताईस दे रखा। टोटल को सात से डिवाइड करना है और शेष देखो इसका हल करोगे तो आएगा चार, तो चार का मतलब क्या, ट्यूसडे है, तो ट्यूसडे इसका राइट आंसर हो जाता है। यहाँ तक तो मैंने आपको समझा दिया दोस्तों। अब देखो सावधान हो जाना, ये बातें तो क्लियर है। सावधान ये हो जाना कि लीप ईयर में ओनली जनवरी और फरवरी दो ऐसे मंथ है जितना कि रिमाइंडर बचता है ना इसमें, यानी कि जो कोड बचेगा उसमें से एक घटा के आंसर बताना है। आई होप आपको ये वाला समझ में आया होगा, और अगर नहीं आया है तो आप वीडियोस को फिर से पॉज करो और बढ़िया से इसे ध्यान से पढ़ करके समझ लो पहले। ठीक है, जैसे देखो यहाँ पर मैं बताता हूँ, क्वेश्चन यहाँ पर है 10 जनवरी 1948 का दिन कौन सा था। तो देखो सॉल्यूशन में यहाँ पर 48 मैंने ले लिया और 48 के बाद यहाँ 48 को चार से डिवाइड किया, जोड़ते गया, और मंथ का कोड दो है, दो दे दिया, और प्लस डेट कितना है दस है, तो दस दे दिया, टोटल को सात से डिवाइड किया, इसको हल किया तो बहत्तर बटा सात आया, और रिमाइंडर हमारा बच गया दो। तो देखो रिमाइंडर बच गया दो और रिमाइंडर बच गया दो, तो दो किसका कोड है, संडे का, जो कि गलत बात है। संडे अगर आप बोलते हो तो गलत बात है। क्यों गलत बात है? क्योंकि ये जनवरी और मंथ में ऐसा नहीं होता है, और ये सिर्फ लीप ईयर में होता है, ना कि नन लीप ईयर में। नन लीप ईयर में ऐसा नहीं होता। तो इसका देखो एग्जैक्ट आंसर क्या होगा, इस दो में क्या करो, एक को घटा दो तो रिमाइंडर आपका एक बचता है, और एक किसका कोड है, सैटरडे का, तो सैटरडे बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है।
ठीक है, अब आपके देखो माइंड में प्रश्न आ रहा होगा एक और, मैं क्लियर करा देता हूँ कि सर ये जनवरी और फरवरी में ही लागू है कि और बाकी सभी मंथ में भी लीप ईयर में? तो देखो ऐसा नहीं है, सिर्फ ये जनवरी और फरवरी में होगा। मैं इसे फिर से बोल रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ जनवरी और फरवरी में होगा। जैसे कि देखो सेटिस्फेक्शन के लिए यहाँ पर एक और मैंने उदाहरण दे रखा है, 10 जुलाई 1948 का दिन कौन सा था? तो देखो यहाँ पर 48 मैंने पहले ले लिया, 48 को जोड़ दिया, 48 को 4 से डिवाइड किया और एक जोड़ दिया जुलाई का कोड, अब प्लस में 10 दिया, टोटल को 7 से डिवाइड कर रहा हूँ मैं। अब ये यहाँ पर देखना 48 को जब 4 से आप डिवाइड कर रहे हो तो पूरा पूरी कट जाता है, है ना, बारह चौक अड़तालीस पूरा पूरी कट जाता है। तो ये जब पूरा पूरी कट जाए तभी आप दिमाग में ये सोचना कि जब पूरा पूरी कट गया तो कहीं ये जनवरी और फरवरी तो नहीं है। अगर पूरा पूरी कटता है तभी ऐसा केस करना, ठीक है। देख लेना कि जनवरी और फरवरी है कि नहीं। अब जनवरी और फरवरी नहीं है तो ठीक है, पुराना वाला नियम पर बना देना, और अगर जनवरी और फरवरी है तो आप क्या करना कि जो भी रिमाइंडर बचेगा उसमें से एक घटा देना। तो यहाँ पर देखते हैं हम सबसे पहले कि 12 आया कोड, मतलब पूरा पूरा कट गया, तो पूरा पूरा कट गया तो कहीं जनवरी तो नहीं है या फरवरी तो नहीं है। तो देखो यहाँ पर जुलाई लिख रखा है, जनवरी नहीं है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक मतलब घटेगा नहीं, बिल्कुल वही रहेगा। तो टोटल देखो रिमाइंडर इसको हल करोगे तो एक आता है, और एक आता है तो एक किसका कोड है, सैटरडे का, तो सैटरडे आपका बिल्कुल सही आंसर है, है ना। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। देखो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जनवरी और फरवरी में आपका ये फरवरी में क्या होता है ना, लीप ईयर में एक मतलब ज़्यादा दिन होता है, 29 दिन होता है, तो जिसी उसी के कारण मतलब ऐसा होता है। देखो दोस्तों आपको आई होप हमारा ये प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, और अभी तक आपने हमारा अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि हमारा इसी प्रकार का और वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और देखो मुझे भी सपोर्ट करो, ठीक है। आपको अगर कोई क्वेरी है तो आप मुझे इस पर व्हाट्सअप करके कुछ पूछ सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो हम मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद रहो।